Very good morning dear aspirants, welcome to Adda247. This is your mentor Saurabh Singh. I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी ज़बरदस्त चल रही होगी। इसी बात के साथ आज का सेशन शुरू करते हैं। और किसी ने पूछा सर आज का एजेंडा क्या है, और एजेंडा <laughs> बिल्कुल क्लियर है कि हम लोग आज coding decoding के डे फाइव पे हैं। और इससे पहले मैं चाहूँगा कि आप एक बार फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए कि मैं आपको विजिबल हूँ और ऑडिबल हूँ, ताकि मैं सेशन को अच्छे से आगे बढ़ा पाऊँ। जल्दी से कमेंट कीजिए और बताइए कि मैं आपको विजिबल हूँ और ऑडिबल भी हूँ, दोनों तरह से मैं क्लियर हूँ। <laughs> ओके, एक बार जल्दी कमेंट कीजिए, because आज का जो एजेंडा है वो है कंडीशनल कोडिंग। मतलब कि ऑफ कोर्स हम लोगों ने थोड़ा बहुत आइडिया जनरेट कर लिया है किस चीज़ को लेके, तो, अ, न्यू पैटर्न coding decoding को लेके। ऑफ कोर्स देखा जाए ना तो ये कंडीशनल कोडिंग जो दिख रही है ये भी आपका न्यू पैटर्न में ही आएगा कहीं ना कहीं, because इसमें भी स्टेप्स इंक्लूड किए गए हैं, बहुत सारी चीज़ें मैं इंक्लूड किया हूँ इसमें। सो आपको बहुत मजा आने वाला है सेशन में, because बहुत बेहतरीन सवाल नजर आएंगे आपको। सिंपल जो कंडीशन, कंडीशन वाले coding decoding होते हैं उससे थोड़ा सा बेहतर सवाल आपको नजर आएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए। सो, आज है coding decoding का डे फाइव, मतलब समझ रहे हैं पूरा विस्तार में डिस्कशन चल रहा है और आपको कुछ नहीं करना है। कंडीशनल कोडिंग में आज चर्चा होगी। कंडीशनल कोडिंग में जितनी बातें आज हो सकती हैं होंगी, बची खुची बातें हम लोग अगर बच जाएगी बातें तो हम कल भी करेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, मसला यह है कि आपको अपने इस सेशन को, अ, एंट्री करते वक्त मे आई कम इन के जगह पे लाइक ठोकते हुए एंट्री करना है, और दूसरा काम ये करना है कि फीस के जगह पे शेयर कर देना है। बस ये दो बातों का, अ, जो मतलब है उसको समझिए और उसका पालन कीजिए, बात खत्म है। <laughs> चलिए, so, uh, let's move forward towards the, uh, agenda of the session. और uh, उससे पहले एक बड़ी अच्छी बात मैं यहाँ पे लिखा हूँ, और कल ये मैं खुद से ही लिखा हूँ, and this is written by, uh, Saurabh Singh. The thing is कि, uh, if you copy someone it's very rare that you will find, uh, you, you will, uh, make mistakes. If you copy someone, it's very rare that you will make mistake, but if you do it by yourself, you may counter some silly mistakes, but then you will be stronger and innovative, moreover different from others. So kindly, uh, try to realize the sentences which I have, the words which I have written yesterday night, because I observed that, uh, in yesterday's lecture what happened, मैं थोड़ा सा, uh, mistake किया था एक सवाल में, तो मुझे फील हुआ कि ऑफ कोर्स मैं गलती से वॉवेल और कॉन्सोनेंट वाले टर्म में बोलने में मिस्टेक कर गया। मैं ऑफ कोर्स वहाँ पे मैंने गलत ऑब्जर्व किया, तो मुझे फील हुआ कि ठीक है यार मिस्टेक हो गया, लेकिन of course we can overcome that mistake. Of course मैं क्लास अभी कंटिन्यू जब कर ही रहा हूँ तो ऑफ कोर्स मैं मिस्टेक को हम ओवरकम कर सकते हैं। सो, uh, ये जो है ना, ये आपको हमेशा थोड़ा इनोवेटिव बनाता है, थोड़ा डिफरेंट बनाता है और थोड़ा सा स्ट्रॉन्गर बनाता है, because we, we use to think by our mind, है ना। तो थोड़ा सा मैं उसको ठीक करूंगा। इस, इसी बात पे मेरे को फील हुआ ये चीज़। Of course I, I had, I read some comment of student also.
कि सर वो थोड़ा सा उसमें मिस्टेक था। तो मैंने कहा ठीक है यार, ऑफकोर्स मिस्टेक्स हो सकते हैं, लेकिन क्यों होते हैं ये भी समझिएगा आप, क्योंकि बहुत ध्यान से चीज़ों को बनाया जाता है, मतलब सवाल को कट कॉपी पेस्ट नहीं मारा जाता है। <clears throat> ठीक है, so let's move forward now. Now now we'll talk about the <laughs> now we'll talk about the question, that means agenda of the session. Agenda क्या है सेशन के, आज का एजेंडा क्या है भाई? तो आज अपन सबसे पहले तो चर्चा करने वाले हैं इस बात पे, that means कि हम सबसे पहले चर्चा करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं uh, कि जो हम लोग कुछ question new pattern based coding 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 decoding कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे हम लोग, और उसको उसके बाद मेजर एजेंडा जो हमारे सेशन का रहेगा वो ये रहेगा कि हम कंडीशनल कोडिंग को टारगेट करें आज। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। सो, uh, हमने क्या क्या खत्म कर दिया है coding decoding के अंदर। तो हम लोगों ने यहाँ चार पिछले चार दिनों में हम लोगों ने सब्स्टिट्यूशन कोडिंग कर लिया है, हम लोगों ने बाइनरी कोडिंग कर लिया है, हम लोगों ने ये कर लिया। दैट मीन्स ये तीन चीजें हम लोगों की कंप्लीट हो चुकी हैं लगभग। मतलब कि of course now you need to be you need to practice much question keeping those points, those key points in in mind which I have told you in the previous lectures. That means कि अगर coding decoding की बात करें तो जो भी पॉइंट्स बताए गए हैं सब्स्टिट्यूशन कोडिंग के, के लिए या फिर बाइनरी के लिए या फिर न्यू पैटर्न के लिए, उन पॉइंट्स को ध्यान में रखिएगा। And then how I I was solving the question, that that matters a lot when you are practicing the question. आपको इस बात का भी ख्याल रखना पड़ेगा, और उसके बाद में जो मिस्टेक किया उसका ख्याल मत रखिएगा, रखिएगा मिस्टेक का ख्याल भी कि सर ने ये मिस्टेक किया था, तो चलिए मिस्टेक को भी आप ऑब्जर्व कीजिए और <laughs> और उसको भी आप ख्याल में रखिए कि ये मिस्टेक सर से भी हुआ था, तो ऑफकोर्स मुझे ये मिस्टेक नहीं करना है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट थिंग इज कि conditional coding, next thing is conditional coding. So now today target is conditional coding. लेकिन उससे पहले हम लोग जो लास्ट क्वेश्चन था ना कल का, sir puzzle based coding decoding कराइए। अरे सब करेंगे, सब करेंगे, अभी बोल तो रहे हैं, कुछ छोड़ेंगे नहीं अपन। चाइनीज coding decoding इसको बोलते हैं लोग, जो शुद्ध आसान भाषा में लोग इस वाले को बोलते हैं चाइनीज coding decoding. ठीक है, ठीक है Mayur, I hope you got the idea. चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ ये क्वेश्चन था जिसमें हम लोगों ने एक मिस्टेक किया, हम सभी ने मिलकर मिस्टेक किया, आपने ही मिस्टेक किया, और कहीं ना कहीं थोड़ा सा कमेंट पढ़ने में मुझे दिक्कत हो रही है आजकल। तो कमेंट्स जो हैं वो वाईटी में, यूट्यूब में ही थोड़ा इशू आ गया है, लाइव व्यूअर्स को देखने में दिक्कत हो रही है, कमेंट्स जो हैं कभी रुक जाता है फिर चलना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से मे बी कॉन्सेंट्रेशन की वजह से हुआ या जो भी हुआ, हमने वॉवेल और कॉन्सोनेंट को हमने यहाँ पे आंका था सिंबल्स के लिए। जो मिस्टेक किया हम लोगों ने वो सिंबल्स को लेके था, सिंबल्स को लेके हमने बाकी लेटर और नंबर को जो हमने आइडेंटिफाई किया था वो बिल्कुल परफेक्ट था इस क्वेश्चन में। बट द थिंग इज कि सिंबल्स को लेके हमने एक मिस्टेक किया, हम सभी ने मिस्टेक किया, दैट मींस कि मैंने मिस्टेक किया और थोड़ा बहुत आप लोगों ने मिस्टेक किया। तो क्या मिस्टेक था? ऑफ कोर्स वॉवेल और कॉन्सोनेंट पे ही डिपेंडेंट है आपका ये सिंबल्स, दैट बिकॉज हमारे पास सिंबल्स कितने हैं भाई, तो हैश और एट द रेट, दो ही सिंबल इस्तेमाल किए गए थे इसमें, राइट। तो अब इसमें क्या किया गया था असली में, ऑब्जर्व क्या करना था हमें, यहाँ पे क्या दिमाग लगाया गया सवाल में कि यहाँ पे सेकंड लास्ट लेटर जो दिख रहा है ना आपको, सेकंड लास्ट लेटर, सेकेंड लास्ट लेटर जो है वो उसके आधार पे हम लोग कहीं ना कहीं इसको इस्तेमाल कर रहे थे, ठीक है, सेकेंड लास्ट लेटर के आधार पे, ठीक है, ठीक है, ठीक है। मतलब ये कि जो सेकेंड लास्ट लेटर है अगर वो वॉवेल पाया गया, अगर सेकेंड लास्ट लेटर, मतलब कि सेकेंड लास्ट लेटर, सिंबल के लिए बता रहा हूं मैं, सेकेंड लास्ट लेटर, इसको अपडेट कर लीजिएगा please. Second last letter, second last letter अगर वॉवेल हुआ, if second last letter is vowel, is vowel, if second last letter is vowel, then will apply uh, hashtag hashtag. और अगर सेकंड लास्ट हमारे पास कॉन्सोनेंट है तो हम वहां पे एट द रेट यूज कर रहे हैं, बस यही किया गया था, बस इतना ही हम लोगों ने किया था, ठीक है। This is this was the mistake. हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने बस ये देखा था कि आपका जो फर्स्ट लेटर है या फिर कुछ हम number of number of letter के आधार पर किए थे, नंबर ऑफ लेटर अगर ऑड इवन है इस पे काम किया था हम लोगों ने। जैसे यहाँ पे नंबर ऑफ लेटर क्या थे भाई, यहाँ पे थे आठ, तो हमने इसको इवन मान लिया था। यहाँ चार है, चार है, इवन इवन इवन, तो ये हम इसके लिए मान लिया था हैशटैग। और जो फाइव नंबर ऑफ लेटर जिसमें है ऑड नंबर ऑफ लेटर है वहां पे हम लोगों ने कर लिया था, ठीक है, उसमें वो हमारे पास वो हमारा हो जाएगा इवन, तो इस वहां पे हमने ऐसे काम कर दिया। तो ये मिस्टेक हम लोगों ने किया था कल, ऑड इवन पे हमने काम किया था, जबकि ये गलत है, ठीक है। सो आगे बिकॉज काम नहीं कर रहा है, इस वाले सेंटेंस में ऑड इवन वाला कंसेप्ट जो है काम कर पा रहा था, हमने आगे इसको मैच नहीं कराया, दैट वाज द मिस्टेक. अगर हम कल हम लोगों ने मैच करा लिया होता आगे वाले में, बिकॉज टाइम कम था तो हम लोगों ने आगे मैच नहीं करा पाए, हमने फर्स्ट सेंटेंस को आंसर करके निकल गए थे आगे। अगर हम आगे रेफरेंसेस को चेक किए होते तो शायद इस बात को हम क्रॉस चेक कर लेते कि we are doing some mistake, right. चलिए, so this was the mistake we did in last question, last set of question in the previous session. So एक बार इसको अपडेट कर लीजिएगा। बाकी जो नंबर्स और लेटर्स को के कॉन्सेप्ट दिए गए थे वो बिल्कुल परफेक्ट थे। अब आगे बढ़ते हैं। सो, थोड़ा सुकून से चलेंगे बिकॉज देखो ये सवाल जो मिस्टेक किया हम लोगों ने जल्दी जल्दी में मिस्टेक किया था हम लोगों ने लास्ट क्वेश्चन के तहत। अब आगे बढ़ते हैं। ये सारे सवाल हमने इस पे तीन सवाल दिए थे तो आई थिंक ये कर लिए होंगे आज। और आपके लिए ऑफकोर्स कहीं ना कहीं आ, आ, सब आज होमवर्क भी है, अच्छा खासा होमवर्क भी है आज सवाल में, ठीक है। हाँ ठीक है। कान्हा शर्मा कह रहे हैं हाँ सर मैंने आपको लास्ट लाइन का बोला था, ठीक है। तो टाइम कम था ना, लास्ट मोमेंट पे मैं नहीं पढ़ पाया हूँ ना, तो इसलिए नहीं ध्यान दिया, कोई बात नहीं है। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> एनीवेज, आज का जो चर्चा है ना वो है कंडीशनल कोडिंग पे, मतलब जो डेडिकेशन हमारा रहेगा आज के सेशन में, बहुत सुकून से चलेंगे, हड़बड़ी में नहीं चलेंगे बिकॉज मिस्टेक्स हो सकते हैं। So will try to observe the things properly और कोशिश करेंगे कि मिस्टेक ना हो, कोई भी हड़बड़ी में नहीं चलेंगे बिकॉज कंडीशन के कंडीशनल कोडिंग के अगर <laughs> thank you, thank you so much Juhi. Now thing is कि हमें कंडीशन के अगर दो लेक्चर लेने पड़ेंगे तो हम दो लेक्चर लेंगे, ठीक है। अगर दो लेक्चर लेने पड़ेंगे तो हम दो लेक्चर लेंगे, लेकिन मसला ये है कि हम आराम से चलेंगे बिकॉज ये अगर वो सोच रहे हैं आप कि बहुत बउआ वाला सवाल होगा कंडीशन कोडिंग का तो गलत सोच रहे हैं आप, बिकॉज हमने मेंस एग्जामिनेशन को ध्यान में रखते हुए उस लेवल के सवाल को प्लॉट करने की कोशिश की है। लेकिन हाँ, जो तरीका है सवाल के प्रेजेंटेशन का वो आप फिर से यहीं पे ऐसा ही है, मतलब सबसे पहला सवाल थोड़ा ईजी होगा, फिर थोड़ा टफ होगा, फिर थोड़ा टफ होगा, फिर थोड़ा टफ होगा, ऐसे बढ़ते चलेंगे अपन, ठीक है।
तो first of set of question जो है वो क्या कह रहा है, ऑफ कोर्स ये इंस्ट्रक्शन डायरेक्शन जो है उसको पढ़ेंगे हम लोग, और उसके बाद ठीक है, मैं सारे मैसेज नहीं देख सकता ना। अ, सर पीडीएफ कहाँ मिलेंगे? पीडीएफ आपको, अ, लिंक में मिलनी चाहिए, नहीं मिल रही। देखो अभी लॉकडाउन है यार, तो थोड़ा सा इशू चल रहा है पीडीएफ को लेके, बिकॉज टीम साथ में नहीं है, तो थोड़ा सा इशू चलता है, सब लोग अपने अपने घर से काम कर रहे हैं, तो थोड़ा सा, अ, दिक्कत हो जाता है। ठीक है, नाउ अब यहाँ पे क्या होगा, जब भी हम कंडीशनल कोडिंग की बातें कर रहे होंगे तो हमारे सामने एक बॉक्स गिवन होगा, यहाँ पे इस तरह से एक बॉक्स गिवन होगा जिसमें लेटर्स लिखे रहेंगे ऊपर और नीचे उसका कोड दिए रहेंगे। कोड में हो सकता है कि कोई सिंबल हो या फिर कोई नंबर दिया हो। कई बार क्या होता है, इसको ये फ्लिप कर देते हैं, कई बार कोड मतलब कि जो नंबर और सिंबल है ऊपर रख देंगे और लेटर कोड नीचे रख देंगे, मतलब लेटर्स जो होंगे वो कोड में आएंगे। दैट मीन सवाल को प्रेजेंट करने का जो तरीका होगा वो सीधा उल्टा हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है। दैट मीन्स कि जो लेटर्स हैं वो यहां गिवन है और कोड जो है वो नीचे गिवन है, सिंपल सी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद कुछ कंडीशंस गिवन होंगे। आपको कंडीशन नजर आ रहे हैं, सारे लाइन दिख रहे हैं आपको, ऑफकोर्स दिख रहे हैं, चलिए ठीक है। उसके बाद कुछ कंडीशंस नजर आएंगे जो आपको नजर आ रहे हैं यहाँ पे। फिलहाल मैं थोड़ा और साइड हो जाता हूँ बिकॉज मुझे दिख रहा है कि आपको नहीं दिख रहा है, इधर नहीं, थोड़ा सा मुझे लगता है कि इधर होना पड़ेगा। ठीक है, अब देखिए एक बार कि आपको दिख रहा है सब कुछ प्रॉपरली। ठीक है, ठीक है, अभी ठीक है ना, ओके, अभी दिख रहा होगा शायद, चलो ठीक है। सो, uh, कुल मिला के यहाँ पे क्या है, कंडीशंस गिवन होंगे, जैसे चार कंडीशन यहाँ दिया हुआ है, कंडीशन 1 2 3 एंड 4। इस कंडीशंस के तहत हमें सवाल को आंसर करना है। अब एक मसला यहाँ पे है, एक इंपॉर्टेंट चीज क्या होगा यहाँ पे, एक इंपॉर्टेंट चीज में जो ध्यान रखनी है वो ये रखनी है, नॉट विजिबल, ओके अब देखो, आई थिंक अब ठीक है, <laughs> मैं गायब हो जाऊं। <laughs> ठीक है चलो, वैसे आगे ठीक रहेगा, आगे कोई दिक्कत नहीं होने वाली बिकॉज मैं आगे वाले स्लाइड पे सब कुछ प्रॉपरली रखा हुआ हूँ। ठीक है, मैं इस बात का ध्यान रखा था कि आ, कैसे होगा सवाल में। तो सवाल चलो प्रॉपरली मैं अभी नॉर्मली बैठ जाता हूँ, क्योंकि अभी सब दिख रहा होगा बिकॉज मैं अभी प्रॉपर जगह पे हूँगा। सो कंडीशन मैंने यहाँ भी सारे कंडीशन मैंने यहाँ भी कॉपी कर रखे हैं जहाँ पे आपको प्रॉपरली देखने में तकलीफ नहीं होगी। अब आगे बढ़ता हूँ मैं सवाल पे। तो आपके सामने एक बॉक्स ऐसे गिवन होगा और साथ ही साथ आपके सामने कंडीशंस होंगे गिवन, राइट। और यहाँ पे क्वेश्चंस का प्रेजेंटेशन आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन होंगे। अब हमें क्या करना है, अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या रखनी है, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो ध्यान में रखनी है वो ये रखनी है कि हम वॉवेल, अब जब भी हमारे पास वर्ड वाले सवाल होंगे ना, मतलब कि अगर कभी भी इस बात को बहुत ध्यान सुनना जो मैं बोलने जा रहा हूं, जब भी लेटर के कोड किए गए होंगे, लेटर्स को कोड किए गए होंगे, जब भी एकदम बहुत ध्यान से इस बात को दिमाग में रखना, बहुत ज्यादा ध्यान से, जब भी लेटर्स को कोड किया गया होगा तो हम वॉवेल और कॉन्सोनेंट वाली बात को दिमाग में बिल्कुल गांठ बांध के रख लेंगे, कैद कर लेंगे, दिमाग का ढक्कन खोलेंगे, उसमें गठरी बना के रख देंगे। किस बात का ख्याल रखेंगे इस, इस तरह से कि अगर लेटर्स का कोड दिया होगा, मतलब नंबर्स और सिंबल्स को का कोड अगर लेटर होगा तब नहीं, हम ये बात खास तौर पे तब कह रहे हैं, मोस्टली ऐसा ही सवाल बनता है, लेटर्स को कोड किया गया होगा सिंबल्स में या फिर किसी नंबर में, ऐसा कुछ किया गया होगा, तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि लेटर्स जो हैं, जब भी हम सवाल पढ़ें तो सबसे पहला ऑब्जर्वेशन सवाल में रखेंगे क्या कि भाई लेटर्स का फर्स्ट एलिमेंट और इस वर्ड का फर्स्ट एलिमेंट और लास्ट एलिमेंट क्या है, वॉवेल है या कॉन्सोनेंट है, ये बात को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। आइए, अब एक बात मुझे और यहां पे आपको बतानी है, यहां पे एक नोट नहीं लिखा हुआ, मैं नोट लिख देता हूं। नोट यहां पे क्या होगा, यहां नोट में एक बात ध्यान रखिएगा कि we can, we may apply, we may apply more than one condition, ठीक है, we may apply more than one condition, इस बात का ख्याल रखिएगा और फिर उसको ध्यान से समझिएगा क्या बोल रहा हूं चारों में। मतलब अगर मान लो कि इस सवाल में हो सकता है कि पहला कंडीशन अप्लाई हो रहा हो, उसके बाद हमारा दूसरा कंडीशन भी अप्लाई हो रहा हो, तो फर्स्ट कंडीशन का जो आंसर बनेगा उसके बाद हम सेकंड भी अप्लाई करेंगे, उस पर ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है। अब चलिए सवाल सॉल्व करते हैं। बोल रहा है what is the code for I K S T. I एक वॉवेल है और टी क्या है और एक कॉन्सोनेंट है। दैट मींस हम अब अब कंडीशन पढ़ेंगे, पहले कंडीशन नहीं पढ़ेंगे हम। एग्जामिनेशन में क्या होता है, समय कमी होती है और बच्चे क्या करते हैं, पहले कंडीशन को पढ़ेंगे और फिर जाके सवाल पढ़ेंगे। मैं कहूँ कभी मत करना ऐसा, ये काम करोगे टाइम वेस्ट होगा, टाइम वेस्टिंग टेक्निक हो जाएगा, इसको मत करो। आप क्या करो, सबसे पहले सवाल देखो क्या बोल रहा है और सवाल में इस बात को ऑब्जर्व करो कि पहला और आखिरी लेटर क्या है, वॉवेल है या कॉन्सोनेंट है। तो हमने देखा भाई आई जो है ना, ये क्या है, ये वॉवेल है और लास्ट वाला क्या है, कॉन्सोनेंट है। पहला वॉवेल लास्ट कॉन्सोनेंट। पढ़ते हैं अब हम जाके कंडीशन। कंडीशन कहता है भाई पहला, if the first element is vowel then the code of first and last element are to be interchanged. That means कि अगर पहला एलिमेंट वॉवेल पाया गया तो भाई पहला और आखिरी एलिमेंट जो होंगे इंटरचेंज होंगे, उसके कोड इंटरचेंज हो जाएंगे। दैट मींस कि अगर टी की कोड जो भी टी की कोड होगी, टी की कोड क्या है भाई, एक्स है। दैट मींस कि टी की कोड क्या है यहाँ पे एक्स, यहाँ एक्स से स्टार्ट होना चाहिए, ऑप्शन एक्स से स्टार्ट होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सारे गलत हो जाएंगे, ऑप्शन कैंसिल आउट करो, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया। मतलब सिर्फ इतनी सी बात से हम लोग करेक्ट आंसर निकाल सकते हैं, बात समझिएगा, सिर्फ इतनी सी बात से। अगर ऑप्शन कैंसिल आउट करने का प्रवृत्ति आपके मन में है, अगर इस तरीके से आप चलना चाहते हो, अगर ये स्ट्रेटेजी को आप फॉलो करते हो कि ऑप्शंस कैंसिल आउट करना है, करने की आदत है, तो आपको ऑफकोर्स बहुत जल्दी आंसर कर सकते हो, ठीक है। दैट मेक्स सेंस कि ऑप्शन जो हमारा ए होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ठीक है, ठीक है। Purnima Kumari kindly update your answer, answer is option number A.
क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके स्क्रीन पे है, ठीक उसी प्रकार जैसे क्वेश्चन नंबर वन था। यहां बोला गया है ई के यू वाई. क्या बोला गया? E K U Y. That means कि ई एक क्या है? वॉवेल है, और वाई क्या है? कॉन्सोनेंट है। लेकिन हमारा यहां पे एक बात नजर डालना चाहिए आपको, एक बात ऑब्जर्व किया नहीं किया आपने मुझे नहीं पता। अब देखिए यहां पे क्या है, जे के एस टी फाइव, पहला पांच लेटर जो यहां दिखाया गया बॉक्स में वो कॉन्सोनेंट है, और आखिरी के पांच लेटर जो दिखाए गए हैं वो वॉवेल हैं। और दूसरी बात ऑब्जर्व ऑब्जर्व करने वाली ये थी कि जो सिंबल्स यहां लगातार पहले पांच सिंबल बताए गए जो कॉन्सोनेंट के जिस हिसाब से, उसी वे में कहीं ना कहीं सिमिलर सिंबल हमारे लास्ट में भी पांच है। मतलब ये सिंबल जो आपको यहां नजर आ रहे हैं सिमिलर यही सिंबल्स यहां भी नजर आ रहे हैं, और उसी उसी वे में भी परसेंटेज यहां भी है तो यहां भी पहला परसेंटेज है, यहां एक्सक्लेमेटरी, यहां एक्सक्लेमेशन वाला सिंबल है, यहां भी एक्सक्लेमेशन है, थर्ड पे यहां भी टू है, यहां भी टू है, टी यहां पे फोर्थ की, यहां पे एक्स है, यहां भी एक्स है, यहां पे आपका एट द रेट है, यहां भी एट द रेट है। दैट मींस कि this is very important and very innovative कह सकते हैं प्रेजेंटेशन ऑफ सिंबल्स और you can say codes here, right. So let us talk about the question now. E का कोड और वाई का, ई और वाई पहला कंडीशन यहां मैच कर गया। पहला कंडीशन कहता है कि भाई अगर if first element is vowel then the first and last will be interchange, the code of first and last will be interchange. That means कि y का कोड अगर एट द रेट है, दैट मींस कि the option must start with at the rate. पहली बात ये एट द रेट से स्टार्ट होना चाहिए। अब अब इसमें से मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ने क्या किया, कर दिया है फटाक से आंसर जो है बी मार्क कर दिया, जस्ट बिकॉज कि एट द रेट मिल गया हमें। प्लीज ये मिस्टेक मत करना। द रीजन इज कि अभी हमारे पास सारा काम खत्म नहीं हुआ है। वो यहाँ बोला first and last to be inter, that means E का कोड क्या है, ई का कोड बताया गया है एक्स, दैट मींस कि एक्स एंड होना चाहिए। ऑफ कोर्स यहाँ पे ये मैच कर रहा है, लेकिन हमारे पास अभी एक और चीज हमें ऑब्जर्व करनी है। क्या हमने कहा कि भाई नोट में एक बात मैंने लिखा था यहाँ पे, इस बात को आप बाकी के सारे सवाल पे अप्लाई कीजिएगा। You may apply more than one condition if it is existing, if it is if it is getting applied on the questions. अगर एक से अधिक कंडीशन अप्लाई हो सकते हैं तो हम अप्लाई करके करेंगे उसको, ध्यान रखिएगा। अब हम क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, के का कोड क्या दिखाई दे रहा है भाई, के का कोड दिखाई दे रहा है एक्सक्लेमेशन, और यू का कोड क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे एक्सक्लेमेशन, ठीक है। दोनों का कोड एक्सक्लेमेशन सिंबल है। दैट मींस अब क्या कह रहा है कि अब ये कंडीशन हम कहां मैच करा पा रहे हैं, इस कंडीशन को हम देखते हैं अगर, तो सेकंड कंडीशन कहता है the last element is vowel, तो यहाँ पे लास्ट एलिमेंट वोवेल नहीं है, ये नहीं लग पाएगा इसमें, सेकंड नहीं अब लागू हो पाएगा, ये लागू हो पा रहा है। Next, if the first and last element is consonant, भाई फर्स्ट एलिमेंट नहीं कॉन्सोनेंट है, दैट मींस ये भी लागू नहीं हो पाएगा। लेकिन अब फोर्थ को पढ़ते हैं, if two elements with the same codes are there in the arrangement, if two elements with the same codes are there in the arrangement, then both the codes should be coded as the code of the next succeeding element in the above series. That makes sense कि अगर कभी भी ऐसा होता है कि ऐसे के के का भी जो यहाँ पे के है और यू है, दोनों का कोड क्या नजर आया हमें, के और यू दोनों कोड हमें सेम नजर आया। वही बोल रहा है कि if two elements with the same codes are there in the arrangement, अगर ऐसा कुछ वर्ड है जिस अरेंजमेंट का मतलब क्या होगा इस वर्ड में, अगर सेम कोड को रखने वाला अगर कैरी यहाँ पे कर रहा है, हमारे दो दो कोड दिखाई दे रहा है, जैसे एक्सक्लेमेशन के का भी है और यू का भी है, और वो रखे हुए हैं, दैट मींस उन दोनों का कोड क्या हो जाएगा। अब बोल रहा है कि भाई then then both should be coded as the code of the next succeeding element. That means कि के के जस्ट बाद क्या आता है एस, एस का कोड क्या है टू, और यहाँ पे हमारे पास यू का, यू के बाद क्या आता है ओ, ओ का कोड क्या है टू। दैट मींस कि दोनों का हम क्या कर देंगे टू टू कर देंगे। दैट मींस ऑफ कोर्स किस्मत अच्छी है कि आपका जो आंसर ये वाला है ये मैच कर गया, लेकिन मेरा हिदायत यहाँ पे ये है नहीं नहीं, क्वेश्चन नंबर वन में ये कंडीशन लागू नहीं हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पे हिदायत बस मेरी ये है यहाँ पे कि भाई कभी भी ध्यान रखिएगा, कंडीशन वन में अप्लाई हो रही है क्या, के और एस, के और एस है वहां पे, राइट। तो के और एस में नहीं है ना, यहाँ पे लागू नहीं हो रहा है, यहाँ पे कंडीशन जो है फोर्थ लागू नहीं हो रहा है, यहाँ पे सिर्फ एक कंडीशन लागू हो रहा है, बाकी कंडीशंस यहाँ लागू नहीं हो रहे हैं, ठीक है। के और एस का कोड, के का कोड यहाँ पे एक्सक्लेमेशन है, एस का कोड यहाँ पे टू है, तो हम कैसे लागू करा सकते हैं इस कंडीशन को? तो कंडीशन नंबर फोर यहाँ पे लागू नहीं होगा क्वेश्चन नंबर वन में, बट क्वेश्चन नंबर फोर्थ में हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन भी लागू होगा और क्वेश्चन नंबर सॉरी सेकंड में क्वेश्चन नंबर वन भी लागू, कंडीशन नंबर वन भी लागू होगा और कंडीशन नंबर फोर्थ भी लागू होगा, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है, ठीक है, ठीक है। दैट मेक्स सेंस कि option number B is the correct answer for this question, but जैसा सुनी साहू उसमें हम ये कंडीशन कहां अप्लाई कर पा रहे हैं, के और यू जहां तो दो दिया हुआ है, के का यहां पे तो एक्सक्लेमेशन है, यू का एक्सक्लेमेशन है, बट उसमें हमारे पास के और एस रखा हुआ है ना, तो के और एस नहीं बोल रहा है, जिस जिस उन दो, जो भी दो लेटर हैं उनके अगर लेटर के कोड सिंबल सेम नजर आएंगे तब जाके काम करेंगे हम लोग, ठीक है। मूव करते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है S K S K E T J, that means बार क्या है, पहला भी कॉन्सोनेंट लास्ट भी कॉन्सोनेंट, दैट मींस कि हमारे पास पहला वॉवेल ऑफ कंडीशन नंबर वन अप्लाई नहीं कर सकते, last vowel condition number one second भी अप्लाई नहीं कर सकते। कंडीशन नंबर थर्ड को देखते हैं, if the first and last element is consonant, if the first and last if the first and last element is consonant then the codes of both the elements are coded as the code of the first element. That means कि भाई अगर फर्स्ट और लास्ट दोनों ही कॉन्सोनेंट होंगे तो इस दोनों के कोड जो एस और टी एस और जे दोनों के कोड है वो एस की तरह होंगे। एस का कोड क्या है भाई, टू है, दैट मींस यहां भी टू होगा और यहां भी टू होगा, दैट मींस स्टार्ट भी टू से होना चाहिए एंड भी टू से होना चाहिए, राइट, ठीक है, ठीक है। दैट मींस कि ऑफकोर्स ऑप्शन नंबर यहां पे सॉरी ऑप्शन नंबर ए यहां पे कैरी करेंगे अभी हम लोग, अभी हम ऑप्शन नंबर सी कैंसिल कर सकते हैं और ऑप्शन नंबर हम ई कैंसिल कर सकते हैं। That means now we have there is chance that option number A भी सही हो सकता है, बी भी हो सकता है, डी भी, बिकॉज हमने सिर्फ यही चेक किया अभी तक। अब हम देखते हैं के ई टी का क्या कंडीशन है। के के यहां पे है, उसका आपका कोड ये वाला है, ई यहां पे है और टी यहां पे है। तो ई और टी का कोड जो है ना वो सेम मिल गया हमें। ई का कोड और टी का कोड क्या मिल गया, सेम मिल गया। दैट मींस के का कोड क्या रहेगा, एक्सक्लेमेशन रहेगा, तो के में कोई बदलाव नहीं होगा। दैट मींस कि टू के बाद एक्सक्लेमेशन आना चाहिए, टू के बाद एट द रेट नहीं आना चाहिए। That means option number D cancel out. अब हमारे पास ए और बी में कोई ना कोई आंसर होने वाला है। कहता है कि भाई जब भी ऐसा नजर आता है आपको ना किसी भी दो लेटर का कोड या दो एलिमेंट का कोड, ठीक है, अगर किसी भी दो लेटर या दो नंबर का कोड, अगर मान लो दो लेटर का कोड अगर सेम आ रहा है, जैसे यहाँ पे भी टी का भी एक्स आ गया और इसका भी ई का भी एक्स आ गया, तब हमें कंडीशन नंबर फोर अप्लाई करनी है। दैट मींस यहाँ पे कंडीशन नंबर थ्री एंड फोर दोनों ही अप्लाई हो रहा है। एंड कंडीशन नंबर फोर कहता है कि तो क्या करना है, उसके जस्ट नेक्स्ट वाला जो लेटर रहेगा ना उसका जो कोड होगा उसको यहाँ लिख देना। दैट मींस ई के लिए जो कोड लगाएंगे हम लोग यहाँ पे टू होगा, टू के बाद एक्सक्लेमेशन होगा, फिर अब टी का नहीं लगाएंगे यहाँ पे हम, टी के बाद नेक्स्ट क्या है वाई, वाई का कोड क्या है यहाँ पे एट द रेट है तो यहाँ एट द रेट लिखेंगे। और सिमिलरली हम ई के बाद यहाँ भी क्या है ए है, ए के बाद एट द रेट है, यहाँ पे एट द रेट लिखेंगे two. That means this is your answer and we can see that option number B is carrying the same answer.
So this is the reality of this question, this is the reality of this particular innovative question. ये सवाल इनोवेटिव सवाल है, ये बउआ सवाल नहीं है। मतलब आप अगर हल्के में लेके चले जाएंगे तो मिस्टेक्स आप, मतलब इस पूरे सवाल में आपसे मिस्टेक कराए जा सकते हैं, इस बात का ख्याल रखिएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है। बातें समझ में आ रही हैं? अगर बातें समझ में आ रही हैं तो जल्दी से ठोक के वो बताओ कि यहाँ से समझ में आ रही है, यस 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 ठोक दो ताकि मेरे को समझ में आ जाए कि सब कुछ सही चल रहा है, सही दिशा में चल रहा है और आज हम लोग एक भी मिस्टेक नहीं करने वाले हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए, ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और ये कह रहा है कि T S I A, that means कि this by the word is having first letter as consonant and last letter as a vowel. That means कि हमारा फर्स्ट कॉन्सोनेंट है, that means कि condition 1 can not be applied, but the last element is vowel, that means कि कंडीशन 2 can be applied, right? Condition 2 को हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, कंडीशन 2 को अपन अप्लाई कर सकते हैं just because it is saying if the last element is vowel then the code of last and first to be, uh, to be coded as a code for the last digit. Last digit in the sense last element होना चाहिए, यहाँ पे, यहाँ पे एलिमेंट होना चाहिए, that is my mistake, यहाँ पे एलिमेंट होना चाहिए। ठीक है, अब इस तरह का छोटा मोटा हो सकता है। <laughs> ठीक है, आ, ये क्वेश्चन मेंस में ही आएगा ऑफ कोर्स, ये सब मेंस के सवाल है यार। मैंने शुरुआत में कहा कि मैं जीरो से लेके हीरो बैच है अगर, तो मैं जीरो से लेके बिल्कुल टॉप लेवल तक लेके जाऊंगा, है ना। ठीक है, हाँ, मनु राणा कह रहे हैं सर आपका नाम क्या है? मेरा नाम सौरभ सिंह है और मैं आपको रीजनिंग पढ़ाता हूँ डेली 11 से 12, ठीक है, और बैंक एसएससी में पढ़ाता हूँ सुबह 8 से 9, ठीक है। और कुछ जानकारी चाहिए? नहीं। Condition 2 we can apply here, right? We can apply condition 2 here and people are answering as option number C for this particular question. Let's see the correct answer is option number C or anything else. So of course हम condition 2 apply करते हैं और condition 2 कहता है भाई last के तरह होगा, that means A का कोड क्या नजर आता है हमें? A का कोड नजर आ रहा है at the rate, that means कि of course option must start with A and end with A, that means कि now we can apply, we can cancel out. If we will try to uh, visualize the options smartly, we can easily answer option number C as the correct answer for this particular question, right? अब हम लोग क्यों आगे की कंडीशन देखने की आवश्यकता नहीं है, रीजन क्या है? अब यहाँ पे स्मार्ट वर्क ये कहता है कि भाई साहब अब हमें यहाँ पे कोई और कंडीशन देखने की आवश्यकता नहीं है, मैच करने की आवश्यकता, जस्ट because कि हमारे पास ऑप्शन ही ऐसे रखे हुए हैं। हाँ, अगर यहाँ पे एक और ऑप्शन होता जहां पे कि एट द रेट और एट द रेट यहाँ पे रहता अगर फर्स्ट और लास्ट में, तो हमें अब यहाँ पे एस और आई को ऑब्जर्व करना पड़ता, जस्ट because कि एस और एस का कोड यहाँ पे जैसे यहाँ पे 2 है, आई का कोड हमें बाद मालूम चलता कि नहीं सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन फिर भी हम तब जाके जरूर चेक करते हैं हम एस और आई पे। फिलहाल हमारे पास ए जो हमारे पास कंडीशन नंबर 2 को जैसे ही अपना अप्लाई किया उसके हिसाब से जो प्रेजेंटेशन ऑफ ऑप्शन नजर आई हमें ऑप्शन नंबर सी में, वैसा कोई और एट द रेट और एट द रेट से एंड स्टार्ट होने वाला कोई ऑप्शन नहीं नजर आया, तो हम आगे कंडीशन फॉलो नहीं करेंगे, बात खत्म हो जाएगा यहीं पे। ठीक है, ठीक है, I hope idea is clear. Move करते हैं नेक्स्ट सवाल पे। क्वेश्चन नंबर 5 आपके स्क्रीन पे है और फटाफट इसको आंसर कीजिए। सवाल में कोशिश कीजिए ऑब्जर्व करने की कौन सी कंडीशन अप्लाई हो सकती है, किसको कौन सी कंडीशन अप्लाई नहीं हो सकती है। हम सबसे पहले ऑब्जर्व करेंगे कंडीशन नंबर 1 अप्लाई नहीं हो सकती बिकॉज पहला कंडीशन कहता है कि भाई एलिमेंट फर्स्ट वॉवेल होना चाहिए, नहीं है, काटो।
ऑप्शन नंबर ये second last, sorry last element जो है वो वॉवेल नहीं है, तो कंडीशन नंबर टू काटो। अब कहता है भाई फर्स्ट कंडीशन थर्ड कहता है फर्स्ट और लास्ट अगर कॉन्सोनेंट पाया गया, दैट मींस कि फर्स्ट और लास्ट यहाँ पे कॉन्सोनेंट पाया गया है, जैसे कि के भी कॉन्सोनेंट है और वाई भी कॉन्सोनेंट है, then what we need to do, then the codes of both the element are coded as the code of the first element. Then को का के का जो कोड होगा, के का कोड क्या है भाई, यहाँ एक्सक्लेमेशन, दैट मींस इस एक्सक्लेमेशन से स्टार्ट होना चाहिए, एक्सक्लेमेशन से आपका एंड होना चाहिए। दैट मींस कि now option number C can be cancelled out, option number D can be cancelled out, this two options can be cancelled out without any doubt, right. ठीक है, ठीक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दिक्कत है यार? क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दिक्कत है? नहीं मुझे कोई दिक्कत नहीं है। एक बार आई और ओ का यहाँ पे देखो, चलो मैं एक बार रिपीट कर दूंगा क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है? हाँ मैं रिपीट कर दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है। चलो भाई जबरदस्त फायरिंग हो रही है ऑप्शन नंबर ए को लेके, गजब फायरिंग। अच्छा एक बार मुझे बताओ कि कितने बच्चे भी वॉच कर रहे हैं, मुझे ये समझ नहीं आ रहा अभी तक, दिख नहीं रहा, ठीक? कोई कोई एक स्टूडेंट ऐसा कर दो, ठीक है? अभी नहीं भर देना सब लोग ऐसा करना, बस एक आध बच्चे कोई कर दो कमेंट कि यहाँ से इतने लोग अभी देख रहे हैं आपको, मतलब मुझे अभी वॉचिंग समझ नहीं आ रही बिकॉज ऑफकोर्स बहुत पंगा चल रहा है। सो ऑफकोर्स यहाँ एक्सक्लेमेशन होगा, यहाँ भी एक्सक्लेमेशन होगा, इसमें कोई शक नहीं। दैट मींस कि of course option number C and D can be cancelled out. Now we need to focus on I and O, we need to focus on I and O. क्या इसके कोड सिमिलर तो नहीं है? क्या हम कंडीशन फोर तो अप्लाई नहीं करना पड़ेगा हमें यहाँ पे? ठीक है, तो कंडीशन थ्री तो अप्लाई हो गया, क्या फोर अप्लाई करना पड़ेगा क्या? तो आई का कोड नजर आया परसेंटेज, ओ का आया टू, दैट मींस डिफरेंट कोड है। दैट मेक सेंस कि वी कैन गो फॉर कुछ भी चेंज नहीं करना है यहाँ पे, परसेंटेज टू होना चाहिए, परसेंटेज टू यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक सही है, ऑप्शन नंबर बी गलत है, ऑप्शन नंबर ई भी गलत हो जाएगा। चलिए ठीक है, ओके फाइन, सबको अलग अलग डेटा दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर थ्री को हम स्किप कर, एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या तकलीफ थी? क्वेश्चन नंबर थ्री, अच्छा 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 ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या हुआ, हमने दो कंडीशन अप्लाई किए यहाँ पे। कंडीशन नंबर थ्री सबसे पहले अप्लाई किया जिसमें कहा गया है, कंडीशन नंबर थ्री कह रहा है कि भाई साहब अगर पहला और आखिरी कॉन्सोनेंट होगा तो हम यहां पे क्या करेंगे, पहले की तरह दोनों को हम लोग कोड कर देंगे। एस का कोड हमें मिला टू, दैट मींस हमने फर्स्ट और लास्ट टू बना दिया, इसमें कोई शक नहीं हुआ। अब हमारे पास टू से एंड होने वाले तीन ऑप्शन नजर आए हमारे पास, तो हमने क्या किया, सबसे पहले ऑप्शन नंबर सी काटा और ऑप्शन नंबर ई काटा, और हमने ऑप्शन नंबर डी को और बी को और ए को रहने दिया। अभी फिर से मैं वही करता हूं, ए बी और डी को रहने दिया हमने। अब हमने क्या कहा कि हाँ, तो हमने अभी ए बी और जे डी को यहां रहने दिया बिकॉज सब लोग एंड कर रहा था टू टू से टू टू से। तो हम क्या कर रहे हैं, हम चले गए भाई के ई और टी को ऑब्जर्व कर रहे हैं, क्या के ई या टी कि इन तीनों में से किसी दो का कोड क्या सिमिलर नजर आ रहा है या तीनों का कोड क्या सिमिलर नजर आ रहा है क्या? तो हमने देखा के का कोड क्या नजर आया हमें यहाँ पे, के का कोड जो नजर आया हमें यहाँ पे वो नजर आया के का कोड आई एम, ये एक्सक्लेमेशन, के का कोड क्या है, एक्सक्लेमेशन नजर आया।
ई का कोड क्या नजर आया हमें, एक्स नजर आया, और साथ ही साथ टी का जो कोड नजर आया वो भी एक्स नजर आया। ये दोनों पाए गए सिमिलर। और कहा गया कि अगर किसी भी, किसी, किसी भी समय किसी भी लेटर का कोड अगर सिमिलर पाया जाता है, किसी भी दो लेटर का कोड या तीन लेटर का कोड सिमिलर पाया जाता है, तो मसला यह है कि यहाँ पे हम क्या करेंगे, उनको आपस में उनके, उनको हम उसके नेक्स्ट वाले लेटर का कोड हम वहां पे थमा देंगे। मतलब कि टी का जो कोड होगा वो हम इसके नेक्स्ट लेटर का जो, इसके जस्ट नेक्स्ट लेटर जो होगा उसका कोड इसको पकड़ा देंगे। सिमिलरली ई का कोड हमारे पास जो एक्स है उसको हम क्या करेंगे भाई, ए का कोड पकड़ा देंगे। बात समझिएगा, बात समझ रहे हैं ना, अब आपको ये बात समझ में आनी चाहिए I hope. और के का जो कोड है वो एज इट इज रहेगा, दैट मीन्स कि टू के बाद हमारे पास ऑफ कोर्स एक्सक्लेमेशन रहेगा। और टी के लिए क्या रखेंगे हम, एट द रेट कर देंगे, यहाँ भी हम ई के लिए भी एट द रेट कर देंगे। आई होप ये बात अब क्लियर हो जाएगी, ठीक है। चलिए मूव करें आगे, ठीक है ठीक है ठीक है। चलिए अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन पे। नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर सिक्स टू टेन जो है सिमिलर क्वेश्चन है उस तरह से। यहाँ पे मैंने नोट लिख दिया है, पिछले सवाल में मिस कर गया था लिखना, यहाँ पे लिखा हुआ है इफ मोर देन, यहाँ फिर वहाँ स्पेस की कमी थी, क्वेश्चन नंबर उसमें शायद स्पेस की कमी थी इसलिए मैंने लिख पाया हूँ। अब सोचिए इस तरह के सवालों को प्रेजेंट करना अपने आप में बहुत कठिन काम है। नहीं अब सारे क्वेश्चन रिपीट नहीं कर सकता मैं, ठीक है। <laughs> ठीक है चलो। सो नाउ अगर कहीं भी अब तकलीफ हुई होगी तो प्लीज एक बार जाकर रिपीट कर लीजिएगा, बाकी वापस से जब सेशन खत्म हो जाए प्लीज, जस्ट बिकॉज कि ये काम बहुत आसान अब हो चुका होगा, आपको समझ में आ गया, पचने लगा होगा, अब ये चीजें डाइजेस्ट कर पा रहे होंगे आप लोग, ठीक है। <clears throat> ठीक है, now next let's move forward towards the next one. अभी नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन क्या कह रहा है, लेटर यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे कोड दिया हुआ है, लेटर्स इज स्मॉल, बहुत ज्यादा लेटर्स रखे गए हैं, बहुत सारा सिंबल भी है। पिछली बार हमारे पास शायद दस, आठ दस ही थे बस। सर आपका पेड बैच कोई है क्या? नहीं नहीं अभी जस्ट हम लाने वाले हैं, पेड बैच जल्दी ही आने वाली है मेरी, अब जल्दी से पेड बैच लेके आने वाला हूँ। कब? जैसे लॉकडाउन पहले खत्म हो यार, बिकॉज बहुत सारा काम बढ़ जाता है, अपन यहाँ बहुत परेशान हो जाते हैं, घर पे सारा काम करना, पता है आपके लिए पीपीटी तैयार करना, क्वेश्चंस तैयार करना, ये करना वो, बहुत सारे बैचेस होते हैं, बहुत सारे पेड बैचेस हैं, ये बैचेस हैं। So it's very tough to present the best question out out of the all out of all the questions. तो देखो इस सब इस सब करने में जो आपके सामने जो खाना मिल रहा है ना वो बना बनाया, ये बहुत मेहनत वाला, मेहनत के बाद ये सब खाना जो परोसा गया आपके सामने, ठीक है। बहुत बेहतरीन सवाल है ये सब, बहुत मेहनत लगता है इस तरह के सवालों को प्रिपेयर करके आपके सामने लाने में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ द थिंग इज कि तो मैं वही प्लान कर रहा हूँ कि of course I I try to go for a paid batch of course after lockdown, that means कि कह सकते हैं मई में ऑफकोर्स मैं लेके आऊँगा एक बार थोड़ा सा SBI PO का या फिर जो भी अपकमिंग एग्जाम उसका कुछ ना कुछ नोटिफिकेशन सामने आएगा तो फटाक से मैं लेके आऊंगा आपके लिए पेड बैच, ठीक है। चलिए कंडीशंस यहाँ दिए हुए हैं, ऑफकोर्स तीन कंडीशन दिए हुए हैं और ऑफकोर्स डायरेक्शन यहाँ पे दिया हुआ है और लेटर यहाँ पे, कोड यहाँ पे, ठीक है। इस बार थोड़ा लेटर ज्यादा है और कोड भी बहुत ज्यादा है। ये ऋतुपर्णा राउत आपने क्या कमेंट किया मुझे समझ नहीं आ रहा, इफ थ्री साइन समझ नहीं आ रहा मुझे ये बात, मैं पढ़ भी नहीं पाया अभी।
नहीं नहीं, जीत बैच मैं नहीं लेके आ रहा हूं, जीत बैच मेरा नहीं है। <clears throat> हम्म, चलिए आगे बढ़ते हैं, सवाल पे आते हैं, सीधा सवाल पे आएंगे तो बाकी चीजें समझ में आ जाएंगी यहाँ पे, ठीक है। क्या है सिंबल्स, कंडीशन, सब कुछ प्रिपेयर्ड है आपके लिए। बढ़िया सवाल है बिकॉज कंडीशंस जो है बहुत बढ़िया है इस बार, ठीक है। कंडीशंस जो हैं वो बहुत बेहतरीन है। uh, इस बार बोला गया if the seventh alphabet is a vowel and fourth alphabet is a consonant consonant then code of both will be same as the code of first letter of the given word. बेहतरीन सवाल, मतलब बेहतरीन, जबरदस्त। <laughs> ठीक है, चलो आगे बढ़ रहा हूं मैं। सो, एक वर्ड यहां दिया हुआ है ट्रांसफर। अब हमें यहां पे वोवेल कॉन्सोनेंट वाला जो कहानी है वो तो हम नहीं कर पाएंगे, ठीक है, हाँ ठीक है, थैंक यू अखिल। ठीक है, चलिए ट्रांसफर वर्ड में हम ऑब्जर्व करेंगे क्या सेवेंथ एलिमेंट यहां जो सेवेंथ लेटर है वो वोवेल है क्या, तो हम देखेंगे भाई चार तीन सात, ऑफकोर्स सेवेंथ लेटर ई है और ई एक वोवेल है, ठीक है भैया। चौथा एलिमेंट कॉन्सोनेंट है क्या, ऑफकोर्स चौथा यहाँ पे एन है और कॉन्सोनेंट है, तो क्या कहता है ये, कहता है कि भाई साहब तो अब क्या करना है, the code of both will be same as the code of the first letter in the given word. The first letter क्या है, टी, टी का कोड क्या है यहाँ पे, टी का कोड है भाई आपका एक्सक्लेमेशन। दैट मींस कि the answer must start with exclamation, it doesn't mean कि you will go for the option number D. नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं करना, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी अगर मार्क करेंगे अभी यहाँ पे आप तो गलत हो सकते हैं, थोड़ा आप इंतजार कीजिए, थोड़ा वेट कीजिए और वेट, अभी अभी डी नहीं मार्क करना है। ऑफकोर्स टी का यहाँ पे एक्सक्लेमेशन है, हो सकता है वो सही भी हो। अ, अभी तो बताया मैंने, अभी अभी बताया चीजी चमका। एन का कोड इज इक्वल टू है, ठीक है। तो अभी इससे स्टार्ट हुआ, इधर डजंट मीन कि आप यहाँ पे मार्क कर देंगे ऑप्शन नंबर डी, इसको मार्क नहीं करेंगे अभी आप, बाद में जो भी हो, लेकिन हम यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी मार्क नहीं करेंगे अभी। अब कहता है दैट मीन्स कि आपके जो टी है उसका कोड आपका हो गया एक्सक्लेमेशन, एन का कोड हो जाएगा एक्सक्लेमेशन, और आपके ई का कोड भी क्या हो जाएगा एक्सक्लेमेशन, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। एन का कोड और ई का कोड भी क्या हो जाएगा एक्सक्लेमेशन हो जाएगा। लेकिन apart from this that means कि currently what we can do is हम इस तीन चीजों का हम जो कोड रख सकते हैं, टी एन और आपका आपके ई का, उन सबका क्या कोड रखेंगे, एक्सक्लेमेशन रख देंगे। बाकी का कोड अभी एज इट इज रहेगा, लेकिन हम कह रहे हैं कि अब आगे क्या कह रहा है। अब क्या हमारे पास कंडीशन वन तो अप्लाई हो गया, लेकिन कह रहा है if more than one condition apply then condition will be will be apply one by one. That means कि ऑफ कोर्स कंडीशन वन अप्लाई हो गया। अब कंडीशन वन के बाद हम देखते हैं टू अप्लाई हो पा रहा है क्या। If there are more than five consonant then the codes of their word of third and fourth letter will be have have interchange. That means कि अभी फिलहाल अगर हम कोड लिखना चाहें इसका ट्रांसफर का तो क्या लिखेंगे हम, ये लिखेंगे आर का कोड क्या है एट, तो अभी हम ये लिख सकते हैं। एंड देन ए का कोड क्या हमारे पास है एम्फेसेंट, तो हमने एम्फेसेंट लिख दिया। एन एन का कोड हमारे पास इज इक्वल टू है, तो ऑफकोर्स सॉरी इसका भी हम एक्सक्लेमेशन लिख देंगे। एस का कोड हमारे पास है एट द रेट, तो एट द रेट लिख देंगे। एफ का कोड हमें नजर आ रहा है डॉलर, तो डॉलर लिखेंगे। और ई का कोड हमारे पास फिर से क्या नजर आ रहा है, हम एम्फेसेंट लिखेंगे। और आर की कोड हमारे पास गिवन है एट। तो ये हमारे पास after applying the first step we can get this answer, right.
ठीक है, got the point. So that makes sense कि we need to apply, we need to think, we need to visualize that क्या हम एक से अधिक कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं क्या। सो, हमने देखा यहाँ पे, हाँ यार कंडीशन 1 तो अप्लाई किया, लेकिन कंडीशन 2 भी शायद यहाँ पे अप्लाई हो पा रहा है, बिकॉज कह रहा है कि अगर मोर देन 5 कॉन्सोनेंट पाए जा रहे हैं तो हम कंडीशन 2 भी अप्लाई करेंगे यहाँ पे। दैट मीन्स कि यहाँ पे कंडीशन देखते हैं कितना, क्या कॉन्सोनेंट की संख्या यहाँ पे कितनी है। तो टी एक कॉन्सोनेंट है, आर कॉन्सोनेंट है, एन कॉन्सोनेंट है, एस कॉन्सोनेंट है, एफ, दैट मीन 5 हो चुके हैं, 5 से अधिक कॉन्सोनेंट हमारे पास मिल चुके हैं, आर भी एक कॉन्सोनेंट है। दैट मीन्स कि हमारे पास जो नंबर ऑफ लेटर यहाँ पे ट्रांसफर वर्ड में कॉन्सोनेंट की संख्या है वो कितनी है, 5 से अधिक है। That means we need to apply the condition number 2 as well. Then it is saying कि थर्ड और फोर्थ जो होंगे आपस में इंटरचेंज हो जाएंगे। दैट मीन्स कि इसका after applying the second step हम क्या करेंगे, second condition we are we will write here 8 यहाँ रहेगा और ये आपका यहाँ पे आ गया एक्सक्लेमेशन, यहाँ पे आ जाएगा आपका एम्फेसेंट और यहाँ पे आएगा आपका एट द रेट, यहाँ पे डॉलर, यहाँ पे ये और यहाँ पे ये, ऐसा रहेगा। दैट मीन्स कि ये आपस में इंटरचेंज कर जाएंगे, आपका ये यहाँ आ गया और ये यहाँ, यहाँ चला गया। आई होप आइडिया इज क्लियर। ठीक है, ठीक है, ठीक है। Now we need to see कि क्या हम यहाँ पे थर्ड कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं क्या। If second and last letter is consonant then the code of vowel present in the word will be change to the code of last consonant. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे बोला अगर सेकंड और लास्ट लेटर, सेकंड मतलब कि ए आर और last letter again R, if the second and the last letter is consonant, of course यहाँ पे सेकंड और लास्ट लेटर दोनों ही क्या है, कॉन्सोनेंट है। अगर सेकंड लेटर कॉन्सोनेंट है और लास्ट लेटर कॉन्सोनेंट है तो, तो क्या होगा यहाँ पे भाई, हम क्या करेंगे, कोड करेंगे वोवेल, जो वोवेल प्रेजेंट है हमारे पास इसमें, जैसे कि हमारे पास ए है, ये वोवेल है, ए का कोड क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे वोवेल कौन कौन है, ए वोवेल है आपका, ई वोवेल है, बाकी सब वोवेल नहीं है यहाँ पे। तो ए और ई का कोड क्या बन जाएगा, ए का और की, if then the code of vowel present in the word will be change to the code of last consonant. जो लास्ट कॉन्सोनेंट है आर, उसके कोड की तरह हम क्या कर देंगे, ए और आर ई की कोड कर देंगे। दैट मींस कि अगर आर की कोड पे ध्यान दें, आर की कोड 8 थी, दैट मींस कि अब यहाँ लिखना चाहेंगे तो इसका फाइनल कोड आंसर क्या हो जाएगा, आयोटा, सॉरी आयोटा नहीं, दैट मींस कि यहाँ पे एक्सक्लेमेशन एंड देन आफ्टर यहाँ पे हम लिखेंगे 8 और यहाँ पे हमारे पास जो है ए है वो एक वोवेल है, इसका कोड क्या हो जाएगा आपका हो जाएगा 8। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 8 और यहाँ पे फिर से हमारे पास जो बाकी है वो हम ऐसे लिखेंगे, ऑफकोर्स एम्फेसेंट यहाँ पे आएगा, एट द रेट यहाँ पे आएगा। सेकंड लास्ट हमारे पास फिर से वोवेल था तो वहां पे हम फिर से जाके चेंज करेंगे, डॉलर है यहाँ पे, फिर से 8 है, फिर से 8 है। That this is your answer, final answer. So <clears throat> exactly this is the scenario what we can find and we can of course यहाँ पे अगर ऑप्शंस को बनाने में थोड़ी सी मैंने गलती करी है, एक आध और ऑप्शन यहाँ पे इसके साथ एक्सक्लेमेशन, एक्सक्लेमेशन वाले सेंटेंस के साथ और कोड के साथ होना चाहिए था ताकि आपको लड़ाई करने में टाइम, मतलब आपको थोड़ा ऑब्जर्व करना पड़े। बाकी यहाँ पे अगर हम स्मार्टली सिर्फ कंडीशन 1 को अप्लाई करके हम देखेंगे तो ऑफकोर्स ऑप्शन नंबर डी यहाँ करेक्ट हो जाएगा, लेकिन चूंकि हमारे पास एक और ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ई भी है जो कैरी करता है नन ऑफ दिस, तो we can not blindly answer the question number D just by applying the condition first. So will have to take care of the rest of the conditions which which is given in the question, right. First condition समझ नहीं आया, हे भगवान, इतना मतलब मैं कहां से कूद जाऊं ये बताओ।
ठीक है, अरे पापियों, पहला कंडीशन तो सबसे आसान है। बोल रहा है अगर सातवां अल्फाबेट, मतलब सातवां मतलब ट्रांस कोई वर्ड है उसका सातवां अल्फाबेट, ठीक है, अगर वो वॉवेल पाया गया और उसी वर्ड का चौथा लेटर कॉन्सोनेंट पाया गया तो हम क्या करेंगे, दोनों का कोड जो सातवां होगा और जो चौथा लेटर होगा, सातवां लेटर और चौथा, जो चौथा लेटर और सातवां लेटर है, उन दोनों का कोड कैसा हो जाएगा, पहले लेटर की तरह होगा। तो पहला का जो होगा वो तो होगा ही होगा, फिर चौथा का भी पहला वाला कोड ही होगा और सातवां लेटर का भी वही वाला कोड होगा। आई होप आइडिया क्लियर। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Now the condition, the, the, the next question is saying between का आंसर क्या होगा भाई, बिटवीन का क्या करेक्ट आंसर होगा, बिटवीन, ठीक है, बिटवीन एक वर्ड है यहाँ पे। नहीं, कंडीशन वाले क्वेश्चन में भी लोग क्या करते हैं ना, जो मैं देखता हूँ कई बार कि लोग क्या करते हैं, एकदम मस्त बउआ बउआ सवाल बच्चों को करा देंगे, अरे देखो कंडीशन है पहला वोवेल लास्ट, ये बस उतने में करके निकाल देते हैं बच्चे। बच्चे भी बोलते हैं अरे क्या सर क्या पढ़ाया आपने, वाह मजा आ गया। मतलब क्योंकि बच्चे को कंफर्टेबल जोन से बाहर निकाला ही नहीं जा रहा है, बच्चों को कंफर्टेबल जोन से बाहर निकालना पड़ेगा ना भाई। अगर आप ध्यान रखिएगा, जब भी आपको पढ़ाई करने में तकलीफ हो रही है, समझ लग रहा है कि हाँ यार ये, ये क्वेश्चन मेरे लिए नया है और ये तकलीफ हो रही है मेरे को, तो समझ लीजिएगा सही दिशा में जा रहे हो आप, सही दिशा में तब जा रहे हो। मैं आपको कंफर्टेबल कुआँ का मेंढक नहीं बनाऊँगा, ध्यान रखना। These are mains level question, Achala, Chetan, this is a mains level question, but of course you can keep eye on these questions. Maybe, maybe competition चल रहा है कि कहीं प्री मिल गया तो क्या करोगे, मसला ये है। So what can be the code of between, code, code for between, between का कोड क्या होगा, ये सवाल पूछा गया इस बार। बिटवीन में ऑब्जर्व करेंगे क्या हमारे पास यहाँ पे सेवंथ लेटर अल्फाबेट है क्या, सेवंथ अल्फाबेट वोवेल है क्या, तो हम देखेंगे तीन तीन छह, सेवंथ यहाँ पे एन है और एन एक वोवेल नहीं है, that means condition one can not be applied. क्या यहाँ पे पाँच से अधिक कॉन्सोनेंट है क्या, तो भाई एक कॉन्सोनेंट, दो कॉन्सोनेंट, तीन कॉन्सोनेंट, चार कॉन्सोनेंट, पाँच से अधिक कॉन्सोनेंट नहीं है, तो condition number two can not be applied. Condition number three, if second and the last letter is consonant, क्या सेकंड लेटर कॉन्सोनेंट है क्या, नहीं, तो मतलब कंडीशन थ्री भी अप्लाई नहीं होंगे। जब कभी ऐसा हो, जब कभी ऐसा हो कि भाई आपका जो तीनों कंडीशन अप्लाई नहीं हो रहे हो तो कुछ नहीं करना, जो सिमिलरली जो हमारे बी का कोड जो दिया हुआ ऊपर में, एकदम बिल्कुल सावधान बच्चों की तरह जाएँगे और बी का कोड थ्री है तो थ्री उठा के ले आएँगे। देखो यहाँ पे थ्री है, थ्री है हर जगह पे है, यहाँ इज इक्वल टू हर जगह पे। अब जाके एन का कोड हम फाइंड कर लेंगे, एन का कोड, इसका कोड तो भाई थ्री है, एन का कोड क्या बताएगा, एन का कोड इज इक्वल टू बताएगा, दैट मीन्स कि ऑप्शन नंबर डी कैंसिल आउट, यहाँ पे इज इक्वल टू आ जाएगा। ई का कोड क्या है, ई का कोड फाइंड करना बहुत जरूरी है बिकॉज है ई बहुत जगह यूज हुआ है, तो यहाँ पे हैश हो जाएगा, यहाँ भी हैश हो जाएगा, यहाँ भी हैश हो जाएगा, ऑफकोर्स यहाँ भी हैश है अपने पास। Now will try to find that, of course हमारे पास यहाँ पे फाइव uh, कैसे आ गया, यहाँ पे सी भी कैंसिल आउट हो जाएगा। Now we need to focus on this thing कि हमारे इन दोनों में क्या करेक्ट आंसर, डिफरेंस कहाँ पे है, यहाँ पे एक्सक्लेमेशन, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे, दैट मींस थर्ड को चेक करते हैं। टी का क्या आंसर है भाई, टी का कोड यहाँ पे exclamation, that means option number A is the correct answer, I hope. Of course of course of course E का कोड जो है ऑफकोर्स यहाँ पे हमारे पास डब्ल्यू का कोड एक बार क्रॉस चेक कर लेंगे, डब्ल्यू का कोड इज फाइव, दैट मींस कि ऑफकोर्स यहाँ पे फाइव आना चाहिए, हैश नहीं आना चाहिए, that means option number A is the correct answer.
ठीक है। So this is how we can easily answer the question as it is. छाप देंगे, जब भी ऐसा हो कोई कंडीशन अप्लाई नहीं होगी, तो इस बात को भी दिमाग में बिल्कुल नोट कर लेना, और या फिर, अ, नोटबुक पे बादल बना के लिख लेना अपने पास कि भाई साहब अगर कभी भी ऐसा हो कोई कंडीशन अप्लाई नहीं होगा तो नन ऑफ this mark करके मत आ जाना। बहुत सारे बुद्धिमान बुद्धिजीवी बच्चे ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े, ठीक है, हाँ चलिए। So of course we need to mark this option number A is the correct answer for this particular question. Let's, uh, let's move forward to the next question. अगला सवाल जल्दी करते हैं। सुपर वुमन का कोड पूछा गया भाई साहब, सुपर वुमन, ध्यान रखिएगा वर्ड भी बहुत खतरनाक है और ऑफ कोर्स उसका, uh, बड़ा वर्ड है तो ऑफ कोर्स ये भी दिक्कत हो सकता है, तो ध्यान से सुपर वुमन है भाई, ऐसे भी वुमन खतरनाक होते हैं। अब यहाँ पे उसमें भी सुपर वुमन लगा हुआ है तो समझ रहे हैं मतलब बवाल हो जाएगा। आइए सवाल देखते हैं। सुपर वुमन में क्या है भैया, सबसे पहले हम ये अप्लाई करेंगे, सेवेंथ अल्फाबेट वोवेल है क्या? सेवेंथ मतलब पांच दो सात, ऑफकोर्स वोवेल पाया गया। चौथा कॉन्सोनेंट है क्या? चौथा कॉन्सोनेंट नहीं है भैया, तो दैट मींस कि कंडीशन नंबर वन अप्लाई नहीं कर पाएंगे। Be confident now because you are now comfortable in this type of question. That means कि now I can expect and you from you people कि ऑफ कोर्स आप लोग यहाँ पे, uh, मजाक मजाक में आंसर कर सकते हो बिकॉज आपको फ्लो बढ़ सकता है यहाँ पे सवालों में। सेवेंथ यहाँ पे हमारे पास क्या है, वोवेल पाया गया, लेकिन हमारे पास फोर्थ कॉन्सोनेंट नहीं पाया गया। दैट मींस कि we can not apply the condition number one, hence condition number one will be cancelled out. Now we'll try to observe the condition number two, we'll try to apply the condition number two in this, uh, super woman word. That means कि क्या यहाँ पे पांच से अधिक कॉन्सोनेंट है क्या? तो ऑफ कोर्स एक तो हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, छह हो गया, छह कॉन्सोनेंट है। दैट मींस कि now we can apply this, uh, the second condition in this question, right? ठीक है, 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 चलो। दैट मींस कि, uh, now we'll try to move forward and we'll try to answer this question. अब S का कोड क्या है, फटाफट S का कोड चेक करेंगे। S का कोड एट द रेट है, दैट मींस कि यहाँ एट द रेट होना चाहिए भाई, एट द रेट है क्या? ऑफ कोर्स है। तो अब डिफरेंसेस कहाँ पे आ रहे हैं? ऑफ कोर्स इन इसमें भी सभी में एट द रेट है। दैट मींस कि of course we need to be very much very much clear. We will try to apply कि भाई क्या ये अप्लाई हो पा रहा है, सेकंड और लास्ट कॉन्सोनेंट है क्या? सेकंड और लास्ट, ये सेकंड लास्ट सेकंड कॉन्सोनेंट है और लास्ट कॉन्सोनेंट है क्या? हाँ बिल्कुल है। दैट मींस कि now we need to write the code of this thing, this superman super woman का कोड हमें लिखना पड़ेगा। तो ऑफकोर्स एस का कोड हम मैच करा लेंगे, एस का कोड एट द रेट, हाँ बिल्कुल है एट द रेट। उसके बाद हमारे पास यू का कोड, हमारे पास यू का कोड क्या है भाई? यू का कोड यहाँ पे परसेंटेज है, ऑफकोर्स परसेंटेज सब में चल रहा है। पी का कोड क्या नजर आ रहा है भाई? पी का कोड नजर आ रहा है <clears throat> स्टार। नाउ पी का code is star and we can find star here, but we can find hash here. That means क्या यहाँ मिस्टेक है या कुछ और है? ठीक है, एस यू पी, पी का स्टार है, दैट मींस कि एस का हमारे पास एट द रेट था, फिर यहाँ परसेंटेज था, फिर यहाँ पे स्टार हो गया। लेकिन सिंस इन्होंने कहा है कि भाई एक बात बताओ कि आपका सेकंड और लास्ट लेटर अगर कॉन्सोनेंट पाया जाता है then the vowel present in the word will be change to the last consonant. ठीक है, तो हम क्या इसको अप्लाई करके देख लें क्या लास्ट कॉन्सोनेंट हमारे पास क्या है, एन है। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि भाई अगर फाइव कॉन्सोनेंट से ज्यादा है तो थर्ड एंड फोर्थ जो होंगे वो आपस में इंटरचेंज हो जाएंगे। तो थर्ड यहाँ पे क्या है, स्टार है, और ई का जो कोड है, ई का कोड क्या नजर आ रहा है हमें, हैश दिख रहा है, तो ये आपस में इंटरचेंज होंगे। दैट मींस स्टार और हैश आपस में ऐसे हो जाएंगे, एट द रेट परसेंटेज और हैश और यहाँ पे स्टार आ जाएगा। ये तो कंफर्म हो गया, दैट मींस कि option number A cancel out हो जाएगा। Now we need to focus here, that means कि क्या स्टार के बाद यहाँ पे जो हमारे पास, चार के बाद पांचवा लेटर है उसका क्या मसला है, तो भाई आर का कोड क्या है, आर का कोड इज, आर का code is eight. And they are saying कि भाई अगर हमारे पास आ, हाँ अगर third and fourth will be interchange, उसमें फर्क नहीं पड़ना चाहिए। हमारे पास जो हमारे पास फिफ्थ एलिमेंट है, लेटर है आर, उस पर फर्क नहीं पड़ना चाहिए, दैट मींस आठ होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे अब बी हमारे पास सही हो सकता है, बाकी हमारे पास ऑप्शन नंबर सी और डी यहाँ पे कैंसिल आउट हो चुका है। नाउ सो अब हमारे पास बी है और नन ऑफ दीज है, तो of course we can mark B, option number B, but हम एक बार सेकंड और लास्ट लेटर इज कॉन्सोनेंट, हाँ सॉरी सॉरी हम यहाँ पे थर्ड अप्लाई नहीं कर सकते, वेरी गुड, थर्ड अप्लाई नहीं कर सकते, that means now we can apply option, we can correct option number B. ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, second letter is vowel of course, ठीक है ठीक है, I got it. So that means कि we can apply on the only second option condition here and we can mark the option number B as the correct answer. So I hope idea is clear now. So let's move forward towards the next question, question number आपका नाइन्थ। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, जल्दी करो क्वेश्चन नंबर नाइन, जल्दी करो बिकॉज समय हमारे पास बच गया है सिर्फ पांच मिनट, हम पांच मिनट और पढ़ सकते हैं और मैं चाहता हूं कि इसके बाद मुझे होमवर्क के लिए आपको स्क्रीनशॉट भी देना है, so be ready for that also. ठीक है यार, यू वॉवेल है, समझ में आ गया, very good. Let's move forward towards the next question. What can be the code for counterman? Counterman, समझ रहे हैं, काउंटरमैन, बढ़िया सवाल। Okay, so now what we can do here in this question, that we'll, we'll try to apply the condition first, first सबसे पहले सेवेंथ अल्फाबेट वॉवेल है क्या, सेवेंथ लेटर वॉवेल है क्या, चार तीन सात वॉवेल है क्या, नहीं है भाई, ऑप्शन काटो इसको, मतलब पहला कंडीशन काट दो एकदम आराम से, काटो जल्दी से। आगे क्या, अब हम आगे पढ़ेंगे भी नहीं, आगे नहीं पढ़ेंगे, पहला पार्ट पढ़ेंगे। सेवेंथ अल्फाबेट वॉवेल है क्या, तो भाई देखेंगे सेवेंथ सबसे पहले जाके देखेंगे चार तीन सात नहीं है। अब कुछ बैल बुद्धि विद्यार्थी क्या करेंगे इसमें, बोलेंगे अच्छा सेवेंथ वॉवेल नहीं है ना, हम आगे चेक करेंगे क्या चौथा कॉन्सोनेंट है क्या। तो ऐसे ही लोगों को बोलते हैं पापी इंसान, समझ रहे हैं, पापी विद्यार्थी, बैल बुद्धि विद्यार्थी, ऐसे लोगों को बोलते हैं। हम फर्स्ट पार्ट अप्लाई करके देखेंगे, अगर अप्लाई हुआ तो हम आगे बढ़ेंगे, नहीं हुआ तो वहीं काट के धराशायी कर देंगे उसको। बात समझ में आ रही है? चलिए, सो पहला कट गया। दूसरा, क्या इसमें चार पांच से अधिक कॉन्सोनेंट है क्या, तो हम चेक करते हैं जल्दी से। सी है कॉन्सोनेंट, आपका एन कॉन्सोनेंट है, तीसरा हो गया यहाँ पे, ये चौथा हो गया, ये पांचवा, दैट मींस कि है पांच से अधिक हैं। दैट मींस कि now we can say that कि भाई साहब यहाँ पे तो ऑफकोर्स हमें क्या करना पड़ेगा, थर्ड और फोर्थ को आपस में इंटरचेंज करना पड़ेगा। तो पहले तो हम थर्ड एंड फोर्थ को आप टारगेट करते हैं, पहले यू और एन को टारगेट करते हैं। यू का कोड क्या है भाई, यू का कोड इज, यू का code is percentage, and then कह सकते हैं कि third and fourth, that means N का code is is equal to, that means is equal to and percentage should be interchanged. So if will try to visualize that this question that यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, काउंटरमैन लिखा हुआ है यहाँ पे, और यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे इसमें यू है और यहाँ पे हमारे पास फोर्थ जो एन है, इसका इसका हमारे पास यू का कोड दिया हुआ है, परसेंटेज यहाँ पे दिया हुआ है आपका is equal to, that means they must be interchange, that means is equal to must be here and percentage must be here. So is equal to हमारे पास थर्ड में आना चाहिए, इज इक्वल टू थर्ड में कहाँ पे भाई, हमारे पास ए और बी में है। That means option number C can be cancelled out, option number C can be cancelled it out, right. एक और लेकिन हम एक बार कंडीशन टू को अप्लाई करते रहे, लेकिन थ्री को भी अप्लाई करने से पहले एक बार थ्री को हम एक बार चेक कर लेंगे। कंडीशन टू को अप्लाई करने के बाद हम थ्री को नहीं, फर्स्ट कंडीशन अप्लाई नहीं कर पाएंगे यहाँ पे, ठीक है, ओनली सेकंड देखना है। अभी थर्ड को देखते हैं। If the second and last letter is consonant, second हमारे पास, अ, और लास्ट लेटर कॉन्सोनेंट है क्या? नहीं है, सॉरी, अ, सेकंड हमारे पास वॉवेल मिल गया, तो हम यहाँ पे कंडीशन थर्ड अप्लाई नहीं कर सकते। That means we can apply only second condition, and जहां पे हम देख सकते हैं इज इक्वल टू और परसेंटेज हमारे पास थर्ड एंड फोर्थ पे होना चाहिए after applying the condition second. That means कि थर्ड पे इज इक्वल टू, उसके बाद हमारे पास यहाँ परसेंटेज होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए भी कैंसिल आउट। दैट मींस कि again we need to mark the option number B as the correct answer. And थोड़ा सा हम रीचेक कर लेंगे यहाँ पे कि परसेंटेज यहाँ पे ऑफकोर्स हमारे पास सी का कोड क्या है, तो सी का कोड ग्रेटर है, ऑफकोर्स सही है भाई। तो ऑफकोर्स हम तो लास्ट से जाके चेक कर लेंगे कि भाई एन का कोड हमारे पास इज इक्वल टू है, ऑफकोर्स इज इक्वल टू यहाँ पे है। एम्फेसेंट किसका कोड है भाई, एम्फेसेंट कोड है आपका, अ, ए का, तो यहाँ पे ऑफकोर्स ए का कोड एम्फेसेंट दिख रहा है, प्लस का, इस तरह थोड़ा वेरीफाई कर लेंगे और मार्क कर देंगे इसको। I hope idea is clear. So strategically अपने आप को हम कंफर्टेबल कर सकते हैं और ऑफकोर्स कंडीशन थ्री भी अप्लाई नहीं होगा, ऑफकोर्स कंडीशन थ्री अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। टेंथ क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, जल्दी से एक बार नजर डालिए और बताइए इस सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा। वर्ड दिया गया परफ्यूम, है ना, चौकस explanation, thank you, thank you Mukesh, Mahesh actually, ठीक है। अ, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ उसमें परफ्यूम वर्ड दिया गया और बोला गया भाई इसको हम बताओ कि इसमें कौन सा कंडीशन अप्लाई करें। तो सेवन, सबसे पहले प-, हमला करो कंडीशन नंबर फर्स्ट पे, सेवंथ अल्फाबेट वॉवेल है क्या? तीन तीन छह एक सात, हाँ भैया वॉवेल है। और चौथा यहाँ पे जो है वो कॉन्सोनेंट है क्या? चौथा भी कॉन्सोनेंट है। That means condition one can be applied here, that means condition one can be applied and so we need to, we need to mark both will be coded as the code of the first letter. That means P का कोड क्या है भाई? P का कोड स्टार है। दैट मींस कि स्टार यहाँ पे कम से कम तीन बार इस्तेमाल होना चाहिए। स्टार हमारे पास पहले बार में चौथे पोजीशन पे और लास्ट पोजीशन पे, सॉरी सेवेंथ पोजीशन, हाँ लास्ट मतलब यहाँ पे सेवेंथ ही लास्ट है, तो लास्ट में चौथे पर और लास्ट में यहाँ पे स्टार होना चाहिए भाई। तो स्टार यहाँ पे हमें नहीं दिख रहा है। दैट मीन्स कि ऑफकोर्स, अ, कुछ और कंडीशन हो सकता है अप्लाई हो रहा हो, है ना, अ, बिकॉज पी का कोड क्या था भाई? पी का कोड हमारे पास, पी का कोड क्या था? स्टार ही है ऑफकोर्स, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो ओके झकास, wonderful explanation, thank you so much. अब सवाल पे चलते हैं। So of course we can go for this three, तीन छह और सात यहाँ पे। दैट मींस कि ऑफकोर्स पहला और हमारे पास यहाँ पे स्टार होना चाहिए, यहाँ पे स्टार होना चाहिए। लेकिन हम देखते हैं क्या हमारे पास और कोई कंडीशन अप्लाई हो रहा है क्या। If there are more than five consonants, तो, uh, फाइव कॉन्सोनेंट्स अधिक तो नहीं हो सकते यहाँ पे। सो पी है यहाँ पे, यहाँ पे, uh, आर है, तीन है, यहाँ पे तीन हो गया, ये चार हो गया। दैट मींस कि condition two can not be applied. Now second और लास्ट कॉन्सोनेंट है क्या? सेकंड यहाँ पे कॉन्सोनेंट है क्या? नहीं, सेकंड कॉन्सोनेंट नहीं है। दैट मींस कि आप कंडीशन थ्री भी अप्लाई नहीं कर सकते। दैट मेक्स सेंस कि we should go for Uh, we, we should go for this thing. Option condition number one can be only condition number one can be applied here. And perfume word है, that means कि of course star पे end start होना चाहिए, star पे आपका चौथे नंबर पे star पे end भी होना चाहिए। That means कि star चौथे पे star यहाँ हैश लगा दिया, that means option number A गलत, यहाँ भी हैश गलत, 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 option number E गलत। That means कि option number E is the correct answer for this particular question. And, uh, now the condition is Exactly none of this. Very good, very good, very good, very good. बहुत मजा आ रहा है, मजा आया क्या क्लास में? मतलब कुछ अलग लेवल पर सीखने मिल रहा है क्या मेरे सेशन में आपको? ऐसा अगर लग रहा है तो जल्दी से कमेंट कीजिए, बताइए हाँ सर मजा आ गया। मतलब मजा आ गया तो मैं चल रहा हूँ आपको होमवर्क क्वेश्चन देने की ओर। पहला सवाल जो होमवर्क के लिए होगा वो आपके स्क्रीन पे है, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और बताइए कि इस सवाल का आंसर क्या होगा, कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में। जो बच्चे इस सेशन को ऑफलाइन देख रहे हैं उनसे भी मेरा रिक्वेस्ट है कि सवाल को आपको कहीं भी तकलीफ होगी तो मैं रिपीट आपको एक बार जाके वापस सुन लीजिए क्या बोला गया वहाँ पे एक्सप्लेनेशन में। कंडीशंस को बहुत ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए। अगर सिंपल कोडिंग के सवाल दिए गए हैं, सिंपल कंडीशन दिए गए हैं, तो उसका ख्याल रखिएगा कि आ, आ, उसमें क्या करना है आपको, पहले वॉवेल और कॉन्सोनेंट पे ध्यान दीजिएगा। जो भी वर्ड का लेटर्स का अगर कोड किया गया होगा सिंबल में, देखो यहाँ पे इस सवाल में मैंने क्या अलग किया है, यहाँ पे मैंने सिंबल को कोड किया है यहाँ पे लेटर्स में, ध्यान रखिएगा। लेटर्स जो है वो कोड है किसके, सिंबल्स और सिंबल्स के या फिर नंबर्स के, तो ध्यान रखिएगा इस चीज का ध्यान रखते हुए होमवर्क के तौर पे इस सवाल को सॉल्व कीजिएगा। Now the my my suggestions is कि please go through the questions, एक बार फिर से एक बार रिवाइज जरूर कर लीजिएगा अगर तकलीफ हो रही हो तो। और हाँ जरूर कमेंट कीजिए और बताइए जो सवाल मैं देने वाला हूँ फिलहाल आपको पांच सवाल, ग्यारह से पंद्रह नंबर सवाल, उसे प्लीज आप आराम से स्क्रीनशॉट लीजिए और सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। सवाल को ऑफकोर्स मैं पलट के रखा हूँ बिकॉज यहीं से चर्चा शुरू होगी कल की क्लास में, तो ऑफकोर्स यहाँ पे काम बनता है, फर्ज बनता है आपको फटाफट करनी। सो आपको स्क्रीनशॉट लीजिए। मैं हर सवाल में पांच गिनूंगा, एक दो तीन चार पांच, डन हो गया होगा। मूव करते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आपके स्क्रीन पे है, एक दो तीन चार पांच, डन हो चुका होगा। चलो हो चुका होगा ना, चलो। <laughs> Very good Neha Verma, very good, that's really nice. चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके स्क्रीन पे है, फटाफट स्क्रीनशॉट लेते चलो, कमेंट करो ना करो, स्क्रीनशॉट ले लेना। और कुछ समझदार लोग कहेंगे अच्छा सर आप सेशन खत्म कीजिए ना, हम बाद में जो है उसको प्ले करके और वहां पहुंच पहुंच के हम स्क्रीनशॉट ले लेंगे। समझदार लोगों की कमी नहीं है दुनिया में। एनीवेज आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके स्क्रीन पे है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके स्क्रीन पे है। And then we can go for question number fifteen is now on your screen. Question number fifteen, Rajneesh Singh कह रहे हैं sir first time live watching. Anyways very good, thank you so much for first time live watching. ठीक है, लाइव वॉच कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है। जो लोग लाइव वॉच नहीं कर पाते हैं कोई दिक्कत नहीं है यार, लेकिन हाँ वीडियो को जरूर लाइक करो, शेयर करो, पढ़ो अच्छे से, और हाँ कमेंट कर दिया करो सेशन कैसा चल रहा है, ताकि मैं उसको पढ़ता हूँ और मैं कहीं मिस्टेक होती है इसमें कर, कर कमेंट पढ़ा मैंने तो मैं मुझे मालूम चला कि इन्होंने कमेंट किया था सर क्वेश्चन नंबर लास्ट वाले क्वेश्चन में आपने वोवेल और कॉन्सोनेंट को लेकर कुछ मिस्टेक किया है शायद, तो मैं उसको ऑब्जर्व किया, मैंने काफ़ी प्रॉपरली देखा उसको, फिर मैंने कहा ऑफकोर्स मिस्टेक है तो उसको ठीक किया जा सकता है। ठीक है, चलिए। सो ये पांच सवाल आपके लिए होमवर्क हैं, और आगे करना क्या है आपको, आगे मैं और भी सवाल हैं लेकिन मैं आगे सवाल नहीं दिखाना चाहता हूं आपको, बिकॉज ये पांच ही सवाल मैं होमवर्क देता हूं आपको। ठीक है, <laughs> We are one of them जो दोबारा प्ले कर लेंगे। Very good. <laughs> So of course यहाँ पे मैं सेशन को बंद करना चाह रहा हूँ, मैं, मैं निकलता हूँ मैं, क्योंकि अब देखो इसमें मसला क्या है कि इससे आगे भी सवाल मैं रखा हूँ, मतलब मैंने सोचा था कि और सवाल करेंगे, तो आज मैंने भर के सवाल लाया था मैं। सो द थिंग इज कि, uh, uh, अब इसके आगे मैं स्लाइड नहीं लेके जाऊंगा बिकॉज आगे भी क्वेश्चन है, यहीं पे मैं बंद करूंगा। <laughs> ठीक है, आगे भी क्वेश्चन है, तो मैं पांच ही सवाल आपको होमवर्क में देता हूँ सभी बच्चों को। और हाँ, सेशन को मैं आगे वाला स्लाइड लाइव लाइक और शेयर वाले स्लाइड पे नहीं जा रहा हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं कि नहीं करना है, लाइक और शेयर कर देना है सेशन को। लाइक तो भाई करना ही करना है, वो तो नहीं करोगे तो बहुत बड़ा पाप हो जाएगा। बिना फीस के पढ़ाई नहीं करना चाहिए, और क्लास की जो फीस होती है वो लाइक्स होती है, कमेंट्स होती है और शेयर होती है। बात खत्म है। तो आज के सेशन को यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं कल ठीक है ग्यारह बजे, और बात करेंगे, जबरदस्त बात करेंगे कंडीशनल कोडिंग पे ही, और भी चर्चा होगी, जबरदस्त घमासान होगा, और, और भी अलग अलग लेवल के सवाल आपको मिलेंगे कंडीशनल कोडिंग के अंदर ही। तो बिल्कुल बने रहिए मेरे साथ ठीक है ग्यारह बजे कल सुबह। और, अ, कुछ नहीं, thank you so much, bye bye, take care, और अच्छे से रहो, पढ़ाई करो, मस्ती करो, सब कुछ करो, मतलब पढ़ाई भी करो और मस्ती भी करो, सब कुछ करना चाहिए, हाँ, लेकिन पढ़ाई को प्रायोरिटी देना चाहिए। Bye bye.